अमिज जी आपको News 18 Network को ये exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद हम आपके शहर में हैं आपकी constituency गांधी नगर में हैं साबर मती रिवर फ्रेंट पे हैं शुरुआत करते हैं अगर आप पहले दो फेजस को देखें और इसकी चर्चा काफी चल रही है कि वोटर टर्नाउट थ अच्छे पर प्रतिशत भी नीचे रहा है वोटर टर्नाउट तो 400 पार का आपका नारा है 370 भारती जन्ता पार्टी तो क्या गाड़ी पट्री पे है कहीं असा तो नहीं कि कुछ रेल पट्री पट्री पे है आप परिनाम के दिन देख लेना साड़े बारा बज़े के पहल एंडिये 400 पार कर जाएगी मोदी जी फिर से प्रदान मंत्री जो लोवर टर्नाउट है इसके बहुत सारे कारण है 12 साल के बाद कि मत्दाता सूठी का सुध्धी करन हुआ है दूसरा कारण है कि सामने से कोई लड़ाई ही नहीं है जिसके कारण टर्नाउट पर एक प्रकार से इफेक्ट होता है मगर हमारी पार्टी की टीम ने मैंने स्वयम बहुत डिटेल एनालिसिस किया है हम दो चरण में सौ पार करकर सौ से भी कई अधिक सिटे जीत के साथ आगे बढ़ रहे हैं तीसरे चरण में तो मुझे 400 पार के लक्स में कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती है पहली शुरुवात करते हैं हम जी मुद्दों पर कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर भारती जनता पार्टी आज तीसरी बार लोगों के बीच जा रही है किन उपलब्धियों को आप संख्षेप में बताएं कि किन उपलब्धियों को लेकर आप जनता के भी उतर रहे हैं देखे सबसे पहले इस देश में से आतंकवाद और नकसलवाद दो ऐसी समस्याएं थी जो कई दसकों से देश के लोकतंत्र के लिए और देश के डेवलप्मेंट के लिए नासुरू बनी हुई थी नरेंद्र मोदी जी ने दस साल के इंदर लगभग लगभग आतंकवाद से सत्प्रतिसत निजाज पाई है और नकसलवाद से आप कह सकते हैं पचानवे प्रत्सत तक इसको समाप्त कर गया है आज बिहार जार्खन मद्यपदेश ओरिशा तेलंगाना आंद्रपदेश महराष्ट के साथ इतराज्यों में से नकसलवाद पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है चतीस गड़ के चार जिलों में बचा है वहाँ पर भी अब भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनी है और वीगत तीन महीनों के अंदर ही लगभग सो नकसलवादी मारे गया मुझे पुरा विश्वास है मोदी जी के तीसरी बार प्रदानमंत्री बनने के बाद एकाद दो साल में ही देश नकसलवाद से मुक्ति पालेगा दूसरा बड़ा इस्शू है देश की इकोनोमी सब दुरूष्टी से चर्मराई हुई थी पॉलिसी बनती ही नहीं थी उत्पादन की गतिविद्या बड़ी मंद पड़ गई थी निर्याद वंदे मुव घिर रहा था देश की सारी सर्वजनिक बैंकों की बैलेंसीट भी न बन पाए अगर सच्ची बनाने जाए इस प्रकार की स्थिति थी महगाई आस्मान को चूर रही थी और कुल मिला कर बजेट के 16 के 16 पेरामिरिटर्स नेगेटिव दिखाई पर दे थी दसी साल में मोदी जी ने ये परिद्रुष्य को पूर्ण तयाब बड़ा है सेर बजार अज आस्मान को चूरा है एफाई आई के सेलिंग के बाद भी भारतिय मिच्चूल फंडों ने बाजार को ताकत दी है पी एलाई स्कीम के कारण और एक मजबूत इको सिस्टिम के कारण भारत फैवरेट डेस्टिनेशन मैनुफेक्चर के लिए पूरी दुनिया में बना है हमारे बच्चे स्टार्ट अप हरोज रजिस्टर कर रहे हैं हमारी कंपनिया हरोज पेटन रजिस्टर कर रही हैं धेर सारे स्वरोजगार के अवसर पैदा हुए हैं सभी की सभी बैंको की बैलेंस इट अज बहुत अच्छी बन चुकी हैं इंडस्टियल ग्रोथ के जितने भी पेरामिटर्स हैं वो पचीस साल के टॉप मोस्ट मार्किंग पर हैं एक्सपोर्ट रेकोर्ड तोड़कर आगे ही बढ़ता जा रहा है इसी प्रकार से फीचर में जो कुछ क्षेत्र आने वाले पचीस सालों तक दुनिया भर की एकोनोमी को ड्राइव करने वाले हैं वो सभी क्षेत्रों में भारत आज पायोनियर बन चुका है जैसे ग्रीन हाइड्रोजन मैनिफेक्टरिंग ठोड़े लेट है मगर सेमी कंड़क्टर इलेक्ट्रिकल मोटर वेहिकल बैटरी का उत्पादन अंतरिक्स का क्षेत्र लेट होने के बावजूद मैं फिरी से कहना चाहूंगा डिफेंस भी इस प्रकार के कई शेत्रों के अंदर जो आने वाले 25 साल तक दुनिया की एकोनोमी की दिशा और दसाताई करने वाले हैं वहां आज भारत एक मजबूत फांडेशन डाल चुका है और ये फांडेशन पर एक बड़ी इमारत होनी है आज तो इकोनोमी भी सुद्री सुरक्सित भी हुआ थेश ग्यारवे नंबर का अर्थतंत्रा था पांचवे नंबर का अर्थतंत्रा बना है गाव हो या सहर जंगल हो किया रिगिस्तान साघर की नारा हो या सहर ओ हर जगे इंफ्रेस्ट्रक्चर के डेवलोप्मेंट के काम हो रहे हैं आज 10 लाग करोड का इंफ्रेस्ट्रक्चर का खर्चा भारत के बजेट में आम बात बन चुका है जी एश्ट्री कलेक्शन और डाइरेक्ट टेक्स कलेक्शन अपने सारे रेकोर्ड स्वयम ही तोड़ते जा रहे हैं देश के अंदर सिमाओं को चौक चौबन करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने बहुत अच्छी तरीके से किया है जनता में भारत का भविश्य उज्वल है इस प्रकार के विश्वास का निर्मान करने की नेतुतों की जो जिम्मेदारी है नरेंद्र मोदी जी को इसमें बहुत अच्छे तरीके से सफलता मिली है पूरे 130 करोड़ लोग हम विश्व में सर्व प्रथम बन सकते हैं यह आत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ रहे हैं हायर एज्यूकेशन हो नई एकोनोमी पॉलिसी हो या फिर राम जन्वभुमी धारा 370 रटाना त्रिपल तरलाग समाप्त करना यूसीसी हो या देश के क्रिमिनल लौ के अंदर आमुल चुल परिवर्तन करना हो हर क्षेत्र के अंदर ये दस साल स्वर्णेम अक्सरों से लिखे जाने वाले दस साल जन्ता भी ये फिल कर रही है कि कोरोना जैसी महामारी को इतने अच्छे तरीके से लड़ा जा सका वो केवल और केवल नरेंद्र मूदी जी का नित्रुत है आपके आर्थिक और एकनामिक पकड़ भी बहुत अच्छी है आपने बहुत विस्तार से इसका जवाब दिया मेरा एक सवाल है इससे रिलेटेड जब ये कैंपेंड की शुरुवात हुई थी पिछले कुछ महनों से सरकार एकॉनिमी की बात कर रही थी डिवेलपमेंट की बात कर रही थी जो चीज़ें अभी आपने बताई इसकी बात करके जनता के बीच जा रही थी पहले पहले चरण के बाद ये देखा गया कि थोड़ा ये तुष्टिकरल की ओर मुड़ा थोड़ा हिंदू-मुसल्मान हुआ आप लोग ने कॉंग्रेस के variety कि मैनिफेस्टो को टैकifa और कहा रघानमंत्री ने राजस्थान में रैली में कहा कि जो है काउंग्रेस का मैनिफेस्टो में अर्बन नकसल की महक है इसमें मावेष्ट वो धिख्याल दिखाई देता है तो ये ये कहां से आया। दिखें हमारा दाई तो है कि हमारे खिलाब जो चुनाव लडेन की मनसाओं को हम उजागर करें आप मुझे बताएं इस जमाने में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी पर्सनल लॉज की बात कर सकती है क्या क्या देश सरिया के अधार पर चलेगा एक और हम हमारे गोशना पत्र के अंदर कह रहे हैं कि हम इनिफर्म सिविल कोड लाएं गया कॉंग्रेस कह रहे ही हम परसनल लॉज को प्रमोट करेंगे कोंग्रेस पार्टी को जवाब देना चाहिए बहुत महित्व पुर्मुद्दा है इसलिए आप कह रहे हैं मुस्लिम लिग की छाप है बिल्कुल मुस् है नहीं है इसके आधार पर निडारीत होंगे एक कांट्रेक्टर के धर्म के आधार पर निडारीत किस तरह Questo सटमाम निफित ची भी clarity के बहुत समयत्य के बाद देश तुर्ष्टवieme की राद्रीति से नफेनर मोदी जी बहार निकाल कर रहा है यह पर से उसी दिसा में ले जा रहे हैं कि कॉंग्रेस जीतने का आत्म इश्वास घमा चुकी है प्रधान मंत्री जी ने उस रैली में ये भी कहा कि सब के सब की जमापूंदी पूजी को चेक करके वेल्थ को रीडिस्ट्रिब्यूट किया जाएगा और वेल्थ रीडिस्ट्रिब्यूट करके मुसल्मानों और घुस्ट पैटियों को दिया जाएगा यह कहां से आता है यह वहां से आता है देश के प्रधानमंत्री ततकालिन प्रधानमंत्री मन महुन सि का बयान है बड़ा प्रसिद्ध बयान था कि इस देश के संसाधनों पर सबसे पहला अधिकार माइनोरीटी का और माइनोरीटी में भी मुसल्मानों का अब जब बैल्ट को डिस्ट्रुबिट करने की बात आती है तो संसाधन से ही होगी सरकार उसको लोगों की संपति को लेकर डिस्ट्रुबिट करेगी और मैं कहता हूं कि अगर सच नहीं है तो कॉंग्रेस पार्टी बता है इसका मतलब क्या है नहीं वह कह रहे है राहूल गांदी ने साफ साफ कहा है कि अगर जो है वह लोग सरकार तो एक नेशन में नेशनवाइड एक्सरे होगा एक्सरे होगा जिससे कि सोच्यौनामिक स्टेटस लोगों का पता किया जाएगा किस बर किस जातिक पास कितनी दॉलत है कितना धन है इंस्क्री और eighty allora wszyscy comment मुझे लगता है इतनी पुरानी पार्टी ने अपना मैनिफेस्ट माइनोरिटी और एक्स्ट्रीम लेप्ट आइडियोलोजी वाले लोगों को आउट्सोर्स किया है तो जो मंगल सूत्र की बात है वो कहां से आती है वो इसी इसी का एक स्वाभाई कुप से जब वैल्थ आती है तो इस त्रीधन हो गया लोगों के पास जो जित्ति वी जमापुन जी है वो होगी प्रॉपटी इनको इस देश के संसकार इस देश की चंटा का मूड और इस देश की परंपराओं से कोई लेन देने तो आप कभी नहीं लाएंगे इसको इन्हेरेटेंस टैक्स को विरास विरास टैक्स कभी नहीं हमने हमारा संकल पत्र जनता के सामने पार दर्सितिक के साथ रख दिया इसमें सारी बात हैं कुछ छिपार कर नहीं करें एक और बात जो है जो चर्चा में है इस वक्त वह यह है कि मैनिफेस्टों को कॉंग्रेस के देखते वे आप लोग कह रहे है कि यह OBC Reservation को काट कर मुसलमानों को दे देंगी इसका मैनिफेस्टों नहीं यह कर चुके हैं करनाटक में उनकी सरकार थी रातों रात करनाटक के सारे मुसलमान को बैकवड बना दिया ना बैकवड नियंसका सरवय हुआ ना कोई कमिशन बना धर्म के आधार पर सारे लोगो तो मेरे वीडियो को में तोड मरोड करकर जनता कके सामने पेसिए आज आपने प्रेस कांफरेंस रहूल गांधी के राधनीची के अंदर कोंगरीस की कमान्स सब्सक्राइब क batchs राधनीति का स्तर में 70 आप यह मोरत आप यह जिसना बैस कर सकते हो सोड सराबा करना बहिसकार कर देना बोलने नहीं देना डिबेट में हिस्सा नहीं लेना और बहार निकल कर प्रेज करना कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है क्या समध्य देश की जनता को देश की जनता इस सब नहीं जानती है देश की जनता इस सब चीजे बहुत अच्छे तरीके से जात prank कि लोग तंत्र में healthy debate हो नीचे है कि और आप लोग भी उनको कुछ नहीं पूछते हो आप लोग उनको भी पूछना चाहिए मगर आप लोग सवाल हमें ही पूछते हैं उनको नहीं पूछते हैं जरूर उनसे भी पूछ रहे हैं हम लोग हमारी टीम लगी हुई है एक बात जो है कास सेंसर्स की है इसी से जड़ा हुआ सवाल है कास सेंसर्स की है उसके बारे में वो बात करते रहते हैं, कहते हैं जितनी आबादी उतना हक, इसको आप कैसे देखते हैं। मंदल कमिशन को दबा कर रखा, सेंट्रल के इंस्ट्रिट्विशन में OBC को पिछड़ावर के लोगों को रिजर्वेशन नहीं दिया, जब मंदल कमिशन लागू हो रहा था, विपक्स के नेता के रूप में राजीव गांदी ने दो गंटे का विरोत का भासन कराएं। तो देश को सबसे सफल प्रदानमंत्री, पीछड़ा वर्क से और घरीब के घर से पैदा हुआ नेचरल लीडर नरेंद्र मोदी हमने देने का काम किया। नारेटिव बनाने की ये कोशिश है कि 400 पार अगर आ जाएगा तो बाबा साहब का चेंज करेंगे, उसके बाद फिर OBC, SC, ST के जो है रेजरवेशन के संग आप लोग कुछ बदलाव करेंगे। नारेटिव बनाने की कोशिशや 이용 हमारे अब्रेंदान बदलने की इस देश की किया हमने क्या किन demanded जब्रेशm को समाथ कन्रेंग क्या attam अब तर्यपलन लाक समाथ करूने में किया अंग्रेज्डवा के कानुन बदलने में किया, कश्मीर के अंदर सांती करने में किया हमारे पास दस साल से अधिकार है राहूल गांदी का एक रूल है जूट बोलो जोर से बोलो और बार-बार बोलो वो रूल को फॉलो करे आपको लगता है कि ये नारिटिव इसी लिए इसी बार-बार बोलते हैं नहीं बनता है की बात की तो मैं थोड़ा सा इस पर भी बात करना चाहूंगा कि आपने कहा है कि अभी हाल फिलाल में आप लोगों ने बहुत क्या कहते हैं नकसल पे क्राकडाउन किया आपने कहा है कि दो तीन साल में चप्तीस गड़ में भी आप इसको समात कर देंगे नकसलियों को तो कॉंग्रेस के कुछ नेताओं जोखिम में डाल कर घने जंगलों के अंदर ऑप्रेशन करकर नकसल को मारते हैं और नकसल कहते हैं कि हमारा कैडर मारा गया है और कंग्रेस पार्टी कहते हैं यह फेक एंकाउंटर है बगवान ही बचाए इनको बगवान भी साहिद नहीं बचा सकता आपके पिछले कारिकाल में आप लोगों ने काफी बड़े काम किये आपने आर्टिकल 370 को रद किया आपने C.E.A. को इंप्लिमेंट किया क्रिमिनल प्रोसीजर लौ लाए आपने तमाम इस तरह के बड़े काम किये पर अगर आज आप आप उपोजेशन को देखें तो अपस लाएंगे कहते हैं C.E.A. हम इंप्लिमेंट नहीं होने देंगे और सारे बड़े नेता ममता बैनर जी चिदंबरम जी यह सब इस तरह की बाते करते तो इसको आप कैसे देखते हैं क्या कहना चाहिए इनके माइनोरिटी के वॉट प्राप्त करने का टोटका है उनको ना सत्ता में आना है ना 370 को वापीस आना है ना उनको सत्ता में आना है ना C.E.A. रदोना है उनको भी मालूम है मगर वो माइनोरिटी एपीस्मेंट करकर माइनोरिटी के वोट अंकीत करना चाहती है एक मात्रकारण से जुट फेला रहे हैं मैं इस इंटर्यू में देश की जनता को आपके माध्यम से बताना चाहता हूं राहूल जी भारतिय जनता पार्टी का एक भी संसद संसद में जब तक है 370 फिर से नहीं आ सकता, CA समाप नहीं हो सकता, अब यह इतियास का हिस्सा बन चुका है 370 और CA वास्तविक्ता बन चुका है सिर्फ आप इससे सिर्फ आपने इसको जल्दी बाजी में इंप्लिमेंट कर दिया कि इससे कुछ नागरिक्ता भी लोगों को मिलेगी और यह कब तक पॉसिबल होगा, इसका क्या टाइम फ्रेम है देखे, अप्लिकेशन आना सुरू होगा है, रूल्स के हिसाब से इसके स्कूटिन ही हो रही है, मुझे लगता है चुनाओ के पहले ही, अंतिम मतदान के पहले ही नागरिक्ता देने की सुरुवात हो जाएगी आप लोग्पिज जी युनिफर्म सिविल कोर्ट की बात कर रहे है, कॉंग्रेस पस्णल लॉस की बात कर रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं, ये वोट कहीं न कहीं आप लोग अपना अपना वोट साध रहे हैं अपना अपना वाट नहीं, Uniform Civil Code हमारे समविधान का मेंडेट है, गाइडिंग प्रिंसिपल्स जो हैं, हमारे मार्ग दर्शक सिध्धान जो समविधान ने हमारे लिए बनाए, उसमें लिखा गया है कि देश के विधान मंडल और देश की संसद ने उचीत समय पर ये प्रयास करना होगा कि इस देश में Uniform Civil Code लागू, मुझे लगता ही उचीत समय आ गया है, और यह आज से हम नहीं कह रहे हैं, हमारी पार्टी बनी इसके पहले गोशना पत्र में था कि देश में धर्म के आधार पर कानूम नहीं होना चाहिए, Uniform Civil Code होना चाहिए, अगर ये देश पं नहीं होने चाहिए. आपको मालूम नहीं है, देश की जनता जागरूख हो गई, आपकी एपीस्मेंट की पॉलिसी अब इसलिए सफल नहीं होगी, कि एक एपीस्मेंट जब आप करते हो, तो दूसरा वर्ग जागरूती के साथ काउंटर प्रोड़क्टिव रूप से लामबंध होता है, अब य किया, मैनिफेस्टों में एनर्सी की कोई चर्चा नहीं है, ऐसा क्यों? और जहां तक गुस्पेट का सवाल है, अब देश की एक ही राज्य से गुस्पेट हो रही है, बंगाल से, क्योंकि ममताब एनर्जी की सरकार का उस पर वरद हस्ते, वो गुस्पेटियों में अपनी वाट बेंक दिख रही है, उनको गुस्पेट में राष्ट्रिय सुरक्स खत्रे में हैं, वो नहीं दिखाई पड़ता है, उनको लगता है कि मेरे वाट बढ़ रहे है, नकेवल बंगाल समगर देश के लिए बहुत खतरनाक सोच है, मैं बंगाल की जनता को रदय से अपील करना चाहता हूं, कि इस बार भारतिय जनता पार्टी को सफल बनाईए, इ एसी बॉर्डर बनाएंगे कि परिंदा भी प्यार नहीं मार पाएगा, इसलिए C.E.A. का दंखं से वो विरोध भी कर रही है, वो कह रही है, कि जो है C.E.A. कभी इंप्लिमेंट नहीं होने देंगे, उनको मालूम नहीं है, नागरिकता सेंटरल सब्जेक्ट है, इसमें स् बहुत बड़ा बादा था जो आपने निभाया, मगर ओपोजेशन ये कहती है कि आज इस चुनाव में आप राम के नाम पर वोट मान दें, दिखे राम के नाम पर तो वोट तब मिलता था, जब मंदिर नहीं बना था और हम कहते थे हम बनाएंगे, हमने तो वोट लेने का क आरानी समाप कर दिया, ओपोजेशन को चिंता इसलिए है और पुरा देश उनसे नाराज इसलिए है कि जब राम मंदिर बना, सांति पुर्वक्तर के से बना, समवेधानिक रूप से बना और प्रान प्रतिष्टा हो रही थी, इन्होंने प्रान प्रतिष्टा का बहिस्कार किया, माइनोरिटी के डर से वो प्रभु स्री राम की प्रान प्रतिष्टा में नहीं गये, इसलिए पुरा देश उनसे नाराज है, हमने कभी यह नहीं कहा कि राम मंदिर बनाया, इसलिए हमें बहुत दी गये, वगर पुरे देश की जनता जानती है, सतर साल से लोको यह ल प्रतिष्टा भी करती है, और आज भव्य राम मंदिर समगर देश को अलहाधीत करने वाला राम मंदिर बनाया, अमिजी एक आखरी सवाल हिंदू-मुसल्मान की जो चर्चा रही है, उस पर मुझे आप से पूछना है, प्रधान मंत्री ने पिछले साल एक साल पहले पासम मंत्री ने सिर्फ पसमंदा मुसल्मानों को आउटरित नहीं किया है, ट्राइबल्स को भी किया है, दलीत को भी किया है, पिछड़ा वर्क को भी किया है, गरीबों को किया है, किसानों को किया है, मात्रु सक्ति को महिलाओं को किया है, युवाओं को भी किया है, वो उनका का कोई अंतर विरोध नहीं दिखाई पड़ता माहौल चुनाव का है और आप हमारे साथ हैं आपके प्रेडिक्शन जो है बहुत दिनों तक बात करते हैं लोग कि अमित जी ने पहले ये बोला था ये सही हुआ तो कुछ स्टेट्स पर जाते हैं गुजरात में हैं आपके साथ गुजरात से शुरुवात करते हैं पिछले दो चुनाओं से 26 में 26 सीटें आ रही है क्या इस बार है ट्रिक करने की आपको पूरी उभीद है निश्ची तुरुप से गुजरात में हम 26 की 26 सीटें जीतेंगे और मार्जिन भी सब सिट पर हमारे 19 के चुनाओं से ज्यादे हो कुछ ये बात चल रही थी कि शक्त्रिय जो है वो थोड़ा सा रूठे हुए हैं आप लोगों से हम बरोबर समवात कर रहे हैं उनसे मुझे पुरा भरोसा है सब चीजे अपनी जगे पर ठीक होगी हम 26 की 26 सीटें भी जीतेंगे और हमारे मार्जिन्स में भी बड़ोती होग तो ऐसे में आप करनाटिका को कैसे देखते हैं खास करके अभी एक बहुत रवन्ना जी का आज आपने उस पर प्रेस कॉंफरेंस में आपने बयान भी दिया है तो आप जो प्रतारित महिलाएं हैं जो उसको आप कैसे देखते हैं क्या क्योंकि वो आपके वहाँ पे सदस्य से हैं आपका वहाँ उसे अलाइंस है तो आपको यह अलाइंस के प्रेशर में आ जाएंगे क्या कठोर कदम उठाएंगे मैंने आज सुबह ही भारते जनता पार्टी का रूख पष्ट कर दिया है कठोर से कठोर कदम उठाने चाहिए मगर प्रियंका जी और राहुल जी यह सब्नें कह रहें कदम क्यों उठाएं नहीं जा रहे हैं साइध उनको मालूम हिन से स्टेट का लोटाएंंडर वगवरर्मेंट को समालना होता है और वहां उनकी सरकार काड़ कदम उनको उठाना है हमेंनेить जाण परन्तु भारतिये जनता पार्टी इस घटना की घोर निंदा करती है और किसी भी हालत में कोई भी हो इसको सहन नहीं किया जा सकता और कठोर से कठोर कदम उठाने चाहिए और भारत सरकार के विमेन कमिशन ने आज करना टक स्टेट गवर्मेंट को नौटिस बिनकाल दिया है तो अलायंस का कोई प्रशर नहीं है कोई उसके दबाव में आप कभी नहीं आएंगे इस मामले में ना हम पर दबाव है ना हम दबाव में आएंगे एक और कांड हुआ था नेहा हिरमत कवाला किस्सा जिसकों की एक लव-जिहाद का कलर मिला है कलर नहीं वहीं इपक का मामला ही लव जहाद यहीं मैं आपसे जानना चाहता था इस पर अगर आप कुछ बता सके क्योंकि सीम और होम मिनिस्टर ने कहा है यह पर्सनल मामला है वो अपनी माइनोरिटी वोट बेंक के कारण ऐसा कह रहे हैं मुझे एक बात बताईए बच्ची क तो किसी भी बच्ची को कॉलेज में सुरक्सा केमपर्स में मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए इस तरह से हत्या होती है और उसको पर्सनल मामला बताकर इस सामाजिक दूसर्ण से आप नजरे चुरा रहे हैं केवल वाट बेंक के लिए उनको तो बंबलास्ट होता है व इनकी सरकाराई SDPI का समर्थन उगलिया और अब बंबलास्ट होनने लगे अपनी वाट बेंक की पोलिटिक्स के कारण कितने नीचे जाएंगे देश की सुरक्सा बेंगलूर की सुरक्सा करनाटक की सुरक्सा इसको भी कॉंग्रेस पार्टी ताक पर रख रहे है ऐसा माहौ में जिसके बारे में हम लोगों ने अभी चर्चा की कितनी सीटे देते हैं आप करनाटक में भारती जनता पार्टी और उसके गड़ बंदन तो देखिए अभी एक चुना होना बाकी है मगर मुझे लगता है कि कमो बेस हम हमारी पोजीशन को बरकरा रखेंगे जितनी सीटे पहली थे उतनी ही आपकी इस बार भी रहेंगी यह तो मतलब बड़ा बयान है आपका महराश्ट की और चलते हैं महराश्ट में एक अमिजी अजीब सी खिचड़ी बनी हुई है दो दल टूटे हैं एक तुकड़ा आपके साथ है एक तुकड़ा उधर है यह कहता है हमारा ओ ओदी जी के साथ है उसको वाट मिलेगा क्योंकि यह चुनाव देश का प्रदानमंत्री कौन बने इस पर लड़ा जा रहा है दो खैमे स्पष्ट है एक और नरेंद्रम ओदी जी के नित्रूतों में एंडिय है एक राहूल बाबा और सरत्पवार ममता जी स्तालीन को चुनना है एक और बारा लाग करोड के गपले गोटाले ब्रश्टाचार करने वाला इंडिय लाएंस है दूसरी और तेईस साल मुख्यमंत्री और प्रदानमंत्री रहने के बावजुद भी 25 पैसे का जिस पर आरोप नहीं लगा ऐसे नरेंद्रम हो दिए एक और घर्मी आते ही छुटी पर जाने वाला दल है विदेश में छुटी पर जाने वाला क्योंकि यहां गर्मी बहुत जैदे होती है और दूसरी और तेईस साल तक दिपावली के दिन भी छुटी न लेकर सरहद पर जवानों के साथ दिपावली मनाने वाले नरेंद्रम हो दिए एक और अपने बेटे बेटी बतिजे बहुयों के लिए काम करने वाले राधनितिक दल है दूसरी और देश के घरीब मैला किसान युवा के लिए काम करने वाले नरिंदवो दिए तो देश की जनता ने यह ताई करना है कि देश को सुरक्षित करने वाला व्यक्ति चाहिए या वाट वाला ग्रूप चाहिए देश की जनता ने राहुल जी फैसला कर लिया है देश की जनता नरेंद्र मोदी जी के साथ है और जो दल मोदी जी के साथ है उसको वॉट लेगे चुनाव मोदी जी के प्रध्यान मंत्री बनाने का चुनाओ एक्तालिस सीटे थी आपकी पिछली बार गडबंधन की इस बार आप नतीजे आने दीजिए आप चौक जाएगे वहीं से चार सो होता है तो महराष्ट से आपको पूरी उमीद है कि 41 से पक्का हम देखें आंकडा 41 का 40 हो जाए या 42 हो जाए कि कमो बेस यही परिणाम रहेगा महराष्ट मध्यप्रदेश उत्राखन जम्मू कस्मीर दिल्ली गुजरात करनाटक हम सत्त प्रतिसत रिपीट करें उत्तरप्रदेश ह पांच से साथ सीथ की बढ़ोतरी करें औरी सा हम सोला के असपास जा सकते हैं और सोला सोला और आसा में भी बारा के उपर चले जाएंगे बारा भी हो सकती है बंगाल हम कम से कम 30 सीथ जितेंगे पिछली बार आपने मुझसे 25 कहा था इंटर्व्यू में 30 यह तो हम जोड़क अब निकाली सकते हैं कि कितना होगा 370 होगा की नहीं आपने सारे आखड़ दे दिये उदिशा में दोस्त दोस्त न रहा आप लोग आप लोगों के रास्ते अलग हैं वहां पे कल मैं प्रधानमित्री को जब इंटर्व्यू कर रहा था तो उन्होंने कहा कि यह उदिशा की असमिता कपर सवाल है इस बार तो आप इसको कैसे देखते हैं उदिशा में क्या हो देखे मेरा स्पष्ट मानना है कि औरिशा विकास के मामड़े में पिछरता जा रहा है इसके साथ साथ औरिशा की भासा औरिशा की संस्कृति औरिशा का पहनावा इसकी गरीमा पर भी गंबीरूप से चोट हो रही है और भारतिय जनता पाटी मानती है कि किसी भी राज्य की भासा संस्कृति के साथ खिलवाड नहीं होना चाहिए हर राज्य का विकास अपनी संभावनाओं की सबसे ज्यादा संभावनाओं का दोहन करते हो होना चाहिए जो रिसा में नहीं हो रहा है इसलिए हमने नेने किया है कि हम अलग लड़ेंगे मुझे पूरा विश्वास है कि इस बार उरिस्ता की जनता मोदी जी के नेत्रूत में भारती जनता पार्टी को असिरवाद देगे आपने बड़ा नंबर दिया लोकसभा चुनाओं के लिए राजय सभा की चुनाओं को आप कैसे देख रहे हैं देखिए इसका एसेस्मेंट अभी चुनाओं की काफी देर है प्रत्यासियों की घोस्तना दोनों और से बहुत लेट हुई है मेरा एक ही दोरा हुआ है थोड़ा एसेस्मेंट आएगा परन्तु मैं इतना निश्ची पिछली बार से उत्तर प्रताइस में सीटें बढ़ा है मतलब अगर सब कुछ अच्छा रहा तो असी की असी हो सकती है अरे तो बहुत बढ़ा बने बयान है आपका रिकॉर्ड 2014 कब्रेक होगा जी एक सब कुछ अच्छा रहा तो असी की असी भी जीत सकते हैं इसका मतलब जी अभी हम लोग कुछ दिन बिहार में थे तो वहां पर ये देखा गया है कि जो आप जो तेजस्वी और जो गडबंधन साथ में इनके साथ लड़ रहा है वो इस बार आपकी कुछ सीटों में कुछवाहा वोट काटने की कोशिश कर रहा है कोई सवाली नहीं पैदा होता तो बिहार में आप कॉन्फिडेंस है कि आप रिपीट करेंगे जुस तरह का आपका प्रफॉमेंस तो साउथ इंडिया में एक बार चलते हैं इस बार आप लोगों ने वहां बहुत समय बिताया प्रधान मंत्री ने वहां बहुत दोरे किये आपने खुद परसलली वहां प कुल मिला के कित्ती सीटें क्या केरला टामिलाडू में खाता खुलेगा हम बहुत अच्छा चुनाव लड़े हैं खाता तो निश्चीत रूप से खुलेगा परन्तु सीटों का अनुमान लगाना वहां इसलिए दिक्कत है कि बड़ी कांटे की तक्कर हुए पर दोनो दोनो प्रदेश Uhnel टामिलाडू में भी खुलेगा करेला में और तेलंगाना और अंधर को कैसे देखने आप अंधर प्रदेश में हमारा ऑ्राइंस हैं बहुत अच्छा चुनाव लड़ रहे हैं अभी शुरुवात है और तेलंगाना में तो हम लोक सबाए में बहुत अच्छा ह हमारी अब तक की हाइस सीट हम वहां से जीते हैं अमिजी एक सवाल और इस चुनाओं के पहले दो सीम जो है अरेस्ट हुए है केजरिवाल जी अरेस्ट हुए वो तो अभी भी मुख्यमंत्री है एमन सुरें जी अंदर है तो आज सुप्रीम कोट ने एडी से टाइमिंग ऑफ अरेस्ट पर क्वेश्चन उठाया है तो इसको आप कैसे देखते हैं दिखें एडी सुप्रीम कोट के सामने एक्स्प्लेइन करेगी मगर मैं बताना चाहता हूं यह समन के बाद हाजरी नहीं हुए पहले समन में अगर आये होते तो चुनाओं के छे महीना पहले एरेस्ट ह हो जाते बहुत पार समन्स दिया गया वह आये ही नहीं अब उनकी धर्मपत्नी सुनीता केजरिवाल जी कह रही है कि उनको इंसुलन नहीं दिया जा रहा है वहाँ पर ठीक से रखानी जा रहा है यह उनको मारने की साजिश है देखो भया तिहार जैल दिल्ली सरकार के अंतर रिपोर्ट करता है प्रिजन सिदा दिल्ली सरकार को आता है तो इसमें आपका कोई और सवाल यह फेदा और आया बहुत सालों से बात कर रही है लोग उने बात कर रहे हैं यह लोग EVM की बात कर रहे हैं दिसको आप क्या यह कर पाएंगे वन नेशन वने लेक्षिन मैं पहले एक बात स्पष्ट कर दो जी राहूल गांदी जी जो बोलते हैं वो सोच विचार कर नहीं बोलते हैं अगर हम EVM के कारण जितते हैं तो तिलंगाना में क्यूं हरें तमिलनाड में क्यूं हरें केरल में सालों से क्यूं हरें हिमाचल में क्यूं हरें बंगाल में क्यूं हरें या तो राहूल गांदी ने सपस्ट करना चाहिए कि EVM से आये नतिजों में हम जितते हैं तो भी सपत नह सब्सक्राइब अगर 가장 आश्चरी आफ शोस रही इतनी बड़ी पाटि अपने नेटा के एडवाइजर क्यों Rocky दलती हैं मैं दूर से देखता हूं मुझे आस्चरे होता है खेर छोड़िए उनकी पार्टी का सवाल है वन नेशन वन इलेक्शन हमारा संकल्प पत्र का मुद्दा है और हम उसको जमिन पर उताने का पूरा प्रयास करें अगला चुनाव दो हजार उनतेस वन नेशन वन देखें तो संसत को नेने करना है परन्तु भारतिये जन्ता पार्टी जरूर प्रयास करेंगी और उसको जमिन पर उतारें अमिर जी थोड़ा हटते हैं कुछ अंतराश्री मुद्दो पर भी बात करते हैं वाशिंग्टन पोस्ट पर एक आटिकल आया है उसमें जो है उन्होंने कहा है कि रॉ जो हमारी इंटेलिजेंस एजन्सी रॉ प्लॉट कर रही थी कुछ टर्रिस को यूएस में मारने का वहा मेडिया के रिपोर्ट के आधार पर नहीं सूरना चाहिए अगर कोई कॉंक्रीट आरोफ है तो इजन्सिया उसका जवाब देगी अगर कोई सरकार डिप्लोमेटिक मेथर से हमारे साथ चर्चा करती है तो हम इसका जवाब देंगे कैनेडा में निजर निजर के मर्डर पे भी ये बात हुई थी कि जो है ऐसे आरोफ मीडिया में लगने से मैं नहीं मानता को गंवीर सवाल खड़े होती है इसी से जड़ा हुआ एक और रिपोर्ट आई थी वो गार्डियन पब्लिकेशन में थी उसमें था कि पाकिस्तान में 20 20 टेरोरिस्ट को जो है इंडिया दूनने का सवाल है परन्तु मैं इतना निश्चित रूप से मानता हूं कि यह तो एक्सपोस होई गया कि पाकिस्तान की स्वाई पर भारत में अतंग फिलाने वाले लोग थे प्रधान मंत्री जी भी कह रहे हैं आपके काफी वरिष्ट नेता भी कह रहे हैं कि अब यह भारत वो भारत नहीं रहा जो कि खड़ा होके साइट से तमाशा देखेगा यह भारत वो है जो घर में घुस कर मारता है इस पर आपका क्या बचाए निश्चित रूप से सर्जीक कुछ महनों सе तमाम आटिकल आज जो कि भारत में electoral autocracy ताना शाही तमाम तरह की बाते करते इसको आप कैसे देखते हैं क्या कोई इसमें यह election के समय में यह जो बार-बार नहीं चार पिछले 3,45 में तीनों दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रांस्परंट है, सबसे ज़्यादा विश्वस्ति है. अभी जी कश्मीर पर एक सवाल, क्या काश्मीर पर बीजेपी कश्मीर में चुनाओ लड़ेगी, आप ने कहा है कि आप वहाँ पर आवाम का दिल जीतना चाहते हैं, तो ये सीधा सवाल है, इसका आप क्या जवाब देंगे? अभी पार्टी ने ताई नहीं किया है, पार्टी ताई करेगी, परन्तों हम जम्मू में परमपरागत रूप से लड़ते ही रहें. कॉंग्रेस एक बात और कह रही है, कह रही है कि ये इसको लोकतंत्र की हत्या का वो दे रही है, कह रही है कि मुकेश दलाल निर्विरोज जो है चुन लिये गए सूरत से, अभी इन दौर में भी ऐसा हुआ है. इस देश में 37 लोग निर्विरोज चुने गए और उसमें से सबसे ज़्यादा कॉंग्रेस के चुने गए, तब तो कॉंग्रेस नहीं कहा, हर पार्टी ने अपने अच्छे कारकरता को टिकेट देना चाहिए, अब कॉंग्रेस पार्टी जबरजस्ती इनके कारकरताओं को कारकरता हार देखकर मैदान से भाग जाता है, इसमें बाठी चंदा पार्टी क्या कर सकती है, इनके उमेदवारों को टिकाने का काम हमारा नहीं है, उनका है, अभी एक बुद्दा और आज उठा है, जो है कि कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो एक भारत तो इसको आप कैसे देखते हैं, इसके बारत सरकार ने वहां के रागदूत को आज समन किया था, और उनसे एक्स्प्लिनेशन भी मागा गया है, नाराजगी भी हमारी व्यक्त किया है, तो इस पर और कोई कारवाही कि अभी, इसका जवाब आने के बाद आगे बात होगी, इसको आप कैसे इस तरह का परनेश gitti'll कैसे manage करते हैं, और ये काफी महनों से आप कर रहे जाते हैं, आप सो पाते हैं की नहीं मैं कभी नेगेटिव सोच के साथ काम नहीं करता हूँ मैं मेरी पार्टी को जिताने के लिए काम करता हूँ हाँ इससे किसी की नुइंद उरती है तो उनका प्रॉब्लेम है मेरी पार्टी को जिताना मेरी पार्टी के लिए काम करना यह मेरा दाईत् और मैं उसको बहुत अच्छे तरीके से करता हूँ अमिजी आप हमारे संग जुड़े आपने हमारे सवालों का जवाब दिया साबर मती तक तक आप आए और यहाँ पे आपने हमसे बात चीत की उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद रहुल बहुत बहुत चाता हूँ